नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी लेखा शास्त्र के दूसरी पुस्तक का पांचवा अध्याय शुरू करने जा रहे हैं। इस अध्याय का नाम है लेखांकन अनुपात। यह अध्याय आपकी कक्षा में आपके परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण अध्याय है। वह इसके अतिरिक्त आपको लेखांकन की, खास करके कंपनी के लेखांकन की जानकारी प्राप्त करने के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण अध्याय है। तो ये मेरा सुझाव है कि आप इस अध्याय के सभी भागों को ध्यान से देखें व इसमें समझाए गए तरीकों, विधियों आदि पर भी ध्यान दें, यह आपको आगे तक काम आएगा। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, इस अध्याय में आप कंपनी खातों के बारे में पढ़ रहे हैं। पहले दो अध्यायों में आपने अंशों व ऋण पत्रों को जारी करने से जुड़े लेखांकन की विधियों आदि को समझा। व उसके बाद के दो अध्याय जो थे, उसमें आपने पहले तो कंपनी के वित्तीय रिकॉर्ड के बारे में समझा कि एक कंपनी का जो व्यवसाय होता है वो अपने वित्तीय रिकॉर्ड किस तरह बनाता है, किस किस प्रकार से वो अपने लाभ व हानि खाते को बनाता है या किस प्रकार अपने तुलन पत्र यानी बैलेंस शीट को बनाता है। इसके बाद हमने यह भी देखा कि इन वित्तीय रिकॉर्डों का विश्लेषण करना कंपनी के लिए बहुत अनिवार्य होता है। कंपनी एक बड़े प्रकार का, विस्तृत प्रकार का व्यवसाय होता है। इसके वित्तीय लेन देन की मात्रा व उनकी राशियाँ भी बड़ी होती हैं। कंपनी से जुड़े हुए लोग भी कई सारे होते हैं जो कंपनी के कामकाज, उसके वित्तीय रिकॉर्ड के बारे में जानना चाहते हैं। इसलिए कंपनी के वित्तीय लेन देन का विश्लेषण बहुत जरूरी हो जाता है और उसको सही तरीके से करना उतना ही जरूरी होता है। इसलिए पिछले अध्याय से लेकर अब तक हम कंपनी के खातों के विश्लेषण पर चर्चा कर रहे हैं। आज हम खाता विश्लेषण का एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका देखने जा रहे हैं, जिसे लेखांकन अनुपात कहते हैं। तो आइए अपना यह भाग, यह अध्याय शुरू करते हैं। बच्चों, लेखांकन अनुपात वित्तीय विश्लेषणों द्वारा प्रकट किए गए परिणामों के निर्वचन का अंग है। अर्थात जब भी आप वित्तीय विश्लेषण यानी कंपनी के रिकॉर्ड का विश्लेषण, एनालिसिस करना चाहते हैं, उसकी जांच परख करना चाहते हैं, तो अनुपात उसका एक अभिन्न अंग होते हैं। यह उपयोगकर्ताओं को कई निर्णायक सूचनाएँ प्रदान करते हैं। यह उन क्षेत्रों को इंगित करते हैं, उन क्षेत्रों के बारे में हमें बताते हैं जो कंपनी के कामकाज के बारे में जांच पड़ताल की आवश्यकता रखते हैं। यही नहीं, एक बार इसे प्रभावित तरीके से कर लिया जाए तो ये बहुत सारी काम की सूचनाएँ, जानकारियाँ व विश्लेषण हमें प्रदान करते हैं। अनुपात कम मात्रा में, छोटी राशियों के द्वारा, कम संख्याओं के द्वारा हमें बड़ी जानकारी देते हैं। एक छोटा सा अनुपात आपको कंपनी के कामकाज के किसी बड़े पहलू के बारे में बड़ी जानकारी दे सकता है।
ऐसे कई अनुपात हैं जिसे आप इस कक्षा में, इस अध्याय में सीखेंगे। ये सभी अनुपात देखने को तो छोटे हैं, लेकिन इनके पीछे छिपी जानकारियाँ बहुत बड़ी हैं। लेखांकन अनुपातों का ठीक प्रकार से गणना करके, विश्लेषण करके जो उपयोग करता है, उन्हें कंपनी के बारे में कई सी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख जानकारियाँ इस प्रकार हैं। हमें व्यवसाय के उन क्षेत्रों को जानने को मिलता है जिन पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। रेशो या अनुपात हमें यह बताते हैं कि किन क्षेत्रों में, व्यवसाय के किन अंगों या किन हिस्सों में ध्यान देने की आवश्यकता है, कहाँ पर काम उतना अच्छा नहीं चल रहा है या क्या कमी आ रही है। इसके अलावा ये उन संभावित क्षेत्रों के बारे में भी हमें बताते हैं जिन्हें अपेक्षित दिशा में प्रयास करके हम और बेहतर बना सकते हैं। तो ना केवल ये हमें कमी बताते हैं, बल्कि ये हमें उन्हें बेहतर बनाने के लिए भी सही दिशा में बढ़ने में सहायता करते हैं। व्यवसाय की कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें, जैसे कि उसकी लाभप्रदता, उसकी द्रवता, उसका ऋण शोधन क्षमता व सक्षमता, ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें हैं कि व्यवसाय की लाभप्रदता क्या है, कितना अच्छा या सही तरीके से वह लाभ कमा रही है, उसकी द्रवताएँ कैसी हैं, अर्थात वो क्या अपने पास उचित राशि रख रही है जिसके जरिए वो द्रव्य महसूस करे, क्या वो अपने ऋणों की शोधन क्षमता को मजबूत बनाए हुए है, क्या वो अन्य क्षेत्रों में सक्षम है। इस प्रकार की जानकारियाँ आपको अनुपातों के विश्लेषण से प्राप्त होती है। इसके अतिरिक्त सर्वोत्तम औद्योगिक मानकों के साथ निष्पादन की तुलना भी की जा सकती है, यानी आपके उद्योग में अन्य उपक्रमों या कंपनियों का जो एक मानक बना हुआ है, एक स्टैंडर्ड बना हुआ है, क्या आपका उद्योग, आपका जो उपक्रम है उन स्टैंडर्ड्स या मानकों के अनुसार निष्पादन यानी परफॉर्मेंस दे पा रहा है या कहीं कमी है। यदि कमी है तो वो कैसे ठीक होगी, फिर इसके बारे में हम सोच सकते हैं। भावी आकलनों व प्रक्षेपों के लिए वित्तीय विवरणों से प्राप्त उपयोगकारी सूचनाएँ भी हमें प्राप्त होती हैं, जिसके द्वारा हम भावी समय में अपने कंपनी के निष्पादन से जुड़ी गणनाएँ या कल्पनाएँ भी कर सकते हैं। तो हमने देखा कि अनुपात या रेशो हमें कंपनी के कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ, जैसे उनका प्रॉफिट लॉस यानी लाभप्रदता, उनकी द्रवता, उनकी ऋण चुकाने की क्षमता, उनकी अन्य क्षमताएँ ये बताते हैं। ये हमें उन क्षेत्रों के बारे में बताते हैं जहाँ कंपनी को ध्यान देने की आवश्यकता है, उन क्षेत्रों के बारे में बताते हैं जहाँ और प्रयास करके कंपनी खुद को बेहतर बना सकती है। तुलना करने में सहायता करती है। हम अपनी अन्य उद्योगों या कंपनियों से तुलना कर सकते हैं, अपने परफॉर्मेंस को, निष्पादन को जांच सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं। तो ये सब ये छोटे से अनुपात कैसे करते हैं, इसके लिए आपको अनुपातों को जानना, उनकी गणना को सीखना अनिवार्य है। बहुत सारे अनुपात आपको सीखने हैं बच्चों। हम धीरे-धीरे एक-एक करके इन अनुपातों के बारे में आपको बताएँगे, इनकी परतें आपके सामने खोलेंगे। आप इनके सूत्रों पर ध्यान दें, इनके सूत्रों में जो मदें आपको चाहिए उन मदों का अर्थ समझें, यदि उनके लिए कोई सूत्र है उसको भी समझें। इनमें सूत्रों को समझना व याद करना भी काफी अनिवार्य है। तो हम एक-एक करके इन अनुपातों के सूत्र को देखेंगे, इनके महत्व को भी समझेंगे कि हर एक अनुपात क्या समझाता है। वह उदाहरणों व प्रश्नों के जरिए हम आपको इनकी गणना करना भी सिखाएँगे। तो आइए चलते हैं अनुपातों की गणना की तरफ। बच्चों, आपके पास जो अनुपात हैं उन्हें चार वर्गों में हमने बांटा है। पहले प्रकार के अनुपात हैं द्रवता अनुपात। द्रवता अनुपात आपको कंपनी की द्रवता अर्थात उसके पास उपस्थित नकदी या अन्य चालू परिसंपत्तियों की मात्रा की सटीकता बताते हैं, क्योंकि एक कंपनी द्रव तब कही जाती है जब वो अपने कुछ खर्चों को, कुछ संक्षिप्त देनदारियों को, छोटी देनदारियों को शीघ्रता से बिना किसी कठिनाई के दे सके। यदि आपके पास पैसे हैं, आपके पास ऐसी संपत्तियाँ हैं जिन्हें आप तुरंत बेचकर या उनका उपयोग करके कुछ राशि प्राप्त करके भुगतान कर सकते हैं, तो आप द्रव्य कहलाएँगे। द्रवता अनुपात हमें इस तरह की जानकारी देते हैं कि क्या कंपनी द्रव्य है, क्या वो अपने भुगतान कर सकती है शीघ्रता से या नहीं कर सकती। ऋण शोधन क्षमता अनुपात, आप सभी चीजों को उनके नाम से याद रखेंगे, फिर एक एक करके हम उनके अनुपातों को भी समझेंगे। यदि आप इसके नाम को देखें, यह ऋण शोधन क्षमता की बात कर रहा है, यानी इसके अंदर जो भी अनुपात आप पढ़ेंगे वो हमें कंपनी की ऋण चुकाने की क्षमता या उसकी काबिलियत के बारे में बताएँगे। सक्रियता अनुपात हमें कंपनी का जो दिन प्रतिदिन का कार्य है, बिक्री करना, सामान खरीदना, देनदारों या लेनदारों से जो लेन देन है वो करना, उसमें जुड़ी कुशलता के बारे में बताएँगे। और अंत में लाभप्रदता अनुपात हमें कंपनी की लाभ कमाने की क्षमता व कुशलता के बारे में बताएँगे। हम एक एक करके इनके बारे में और समझेंगे, इनके अंदर आने वाले विभिन्न प्रकार के अनुपातों के बारे में भी समझेंगे। हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले द्रवता अनुपात से।
द्रवता अनुपात जैसा कि मैंने आपको बताया, ये हमें कंपनी की उस क्षमता के बारे में बताते हैं जिसके ज़रिए हम ये अनुमान लगा सकें कि कंपनी अपने कुछ भुगतान या कुछ छोटी मोटी देनदारियों को तुरंत शीघ्रता से, कुशलता से भुगतान कर सकती है कि नहीं। इसके अंदर दो प्रमुख अनुपात आपको सीखने हैं। पहला अनुपात है चालू अनुपात। चालू अनुपात का सूत्र है चालू परिसंपत्तियाँ व चालू दायित्व। बच्चों, जब हमने बैलेंस शीट यानी तुलन पत्र पढ़ा, तब हमने देखा था उसके अंदर चालू दायित्व व चालू संपत्तियाँ क्या होती हैं। आप जानते हैं कि चालू परिसंपत्तियों में मुख्यतः चालू निवेश, रोकड़, बैंक में जमा पैसा, रहतिया यानी स्टॉक, जो हमारे देनदार हैं, जिनसे हमें पैसा लेना है, जिनको हमने सामान बेचा है, वो वो कुछ इस प्रकार के अन्य संपत्तियाँ आते हैं जिन्हें हम एक वर्ष के अंदर राशि के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार चालू दायित्व वो दायित्व होते हैं जिन्हें हमें एक वर्ष के अंदर भुगतान करना है। तो इनका अनुपात लेकर हमें यह पता लगता है कि हमारे पास जो ये चालू परिसंपत्तियाँ हैं, ये क्या उस पर्याप्त मात्रा में है जिसके ज़रिए जब हमें इन चालू दायित्वों को चुकाना पड़ेगा तो हम चुका पाएँगे। क्या हम इन चालू दायित्वों को समय पर कुशलता से चुका सकते हैं या नहीं? यदि हमारे पास चालू दायित्वों के मुकाबले परिसंपत्तियाँ ज़्यादा हैं तो इसका अर्थ होगा कि जब भी हमें ये दायित्व चुकाने होंगे, हम अपनी परिसंपत्तियों के सहारे इन दायित्वों को आसानी से चुका सकते हैं। इसलिए ऊँचा अनुपात बेहतर माना जाएगा। लेकिन इस अनुपात का एक आदर्श अनुपात बनाया गया है, माना गया है। यह माना जाता है कि दो अनुपात एक का जो अनुपात है, यह एक आदर्श अनुपात है। यदि हमारा यह अनुपात दो अनुपात एक में आता है, इसका अर्थ यह होगा कि हर एक रुपए के दायित्व के लिए हमारे पास दो रुपए की संपत्तियाँ हैं, यानी हम एक सुरक्षित स्थिति में हैं। हमें अपने दायित्व चुकाने में कोई समस्या नहीं आनी चाहिए या नहीं आएगी। तो इस प्रकार ये कंपनी की चालू दायित्वों को चुकाने की योग्यता के बारे में बताते हैं। आइए एक उदाहरण से इनके बारे में समझते हैं। एक कंपनी के पास पचास हज़ार रुपए की रहतियाँ यानी स्टॉक है। व्यापारिक प्राप्य यानी जो पैसा हमें अपने देनदाओं से या क्रेताओं से लेना है, ये वो है पचास हज़ार। चार हज़ार रुपए का अग्रिम कर एडवांस टैक्स हमने भरा हुआ है। तीस हज़ार रुपए का रोकड़ यानी नगद या कैश राशि या उसके समान तुल्यांक हमारे पास उपलब्ध है। एक लाख रुपए का व्यापारिक देय यानी जो राशि हमें देनी है, भुगतान करनी है, वह एक अल्पकालीन ऋण भी हमने बैंक से लिया हुआ है, जो कि चार हज़ार रुपए का है।
आपको बहुत सरलता से सभी चालू परिसंपत्तियों को पहले जोड़ना है। रहतिया, प्राप्य, अग्रिम कर व रोकड़, ये चारों हमारी चालू परिसंपत्तियाँ हैं, इसमें कोई शक नहीं। तो इन चारों को हम यदि जोड़ दें तो हमारे पास आ जाएगा एक लाख चौंतीस हजार रुपए, जो कि हमारा चालू परिसंपत्तियों का राशि को दर्शाता है, यानी इसे हम करंट एसेट के नाम से भी जानते हैं। इसी प्रकार क्या-क्या देनदारियाँ हैं हमारे पास, व्यापारिक देय व अल्पकालीन ऋण, इनको जोड़ेंगे तो हमें मिल जाएँगी चालू दायित्व की राशि। इनको आप विभाजित करें सूत्र में रख के, आपको मिलेगा एक दशमलव दो नाइन या दो नौ का अनुपात। यह दिखाता है कि हर एक रुपए के चालू दायित्व के बाद के बदले में आपके पास एक दशमलव दो नौ रुपए की चालू संपत्ति है। इस प्रकार चालू अनुपात की गणना की जाती है। चालू अनुपात से ही जुड़ा हुआ उसके जैसा एक और लेकिन बहुत महत्वपूर्ण अनुपात है तरल अनुपात या तरलता अनुपात। तरलता अनुपात में हम नीचे तो चालू देनदारियाँ ही लेते हैं, लेकिन ऊपर हम चालू संपत्तियों की जगह तरल संपत्तियाँ या त्वरित संपत्तियाँ लेते हैं। बच्चों, तरल या त्वरित संपत्तियाँ चालू संपत्तियों में से कुछ ऐसी चीजों को हटाकर प्राप्त किया जाता है जिन्हें तुरंत रोकड़ में बदलना संभव नहीं होता। इसमें सबसे पहली चीज होती है रहतियाँ यानी स्टॉक। स्टॉक को या रहतियों को बदलने में, रोकड़ के रूप में बदलने में समय लगता है। वो उत्पादित होंगे, बनेंगे, फिर हम उसे बेचेंगे और हमारे पास पैसा आएगा। तो इसे हम तुरंत इस्तेमाल नहीं कर सकते अपने दायित्वों के भुगतान में। इसी प्रकार पहले से भुगतान कर दिए गए खर्चे, प्रीपेड एक्सपेंस, ये भी एक ऐसी संपत्ति होती है जिनके बदले अब आपको राशि नहीं मिलेगी, तो इसे भी हम घटाएँगे। यानी चालू परिसंपत्तियों में से रहतियों को और पहले से भुगतान किए गए खर्चों को घटाने के बाद आपको मिल जाएगा तरल संपत्ति या तरल परिसंपत्तियों की राशि। इसे आप चालू देनदारियों के ऊपर रखें और आपको मिल जाएगा तरल अनुपात। यह अनुपात हमें यह बताता है कि यदि हमें अपनी देनदारियों को तुरंत भुगतान करना हो तो क्या हम उसको करने में सक्षम हैं? क्या हमारे पास ऐसी परिसंपत्तियाँ हैं जो तुरंत नगद के रूप में आपको प्राप्त हो सकें, जिनके द्वारा आप अपने दायित्वों का भुगतान कर सकें? तो यह आपकी शीघ्रता, तीव्रता को दर्शाता है अपने चालू दायित्वों के भुगतान में। इसके लिए आदर्श अनुपात एक एक का माना गया है, वन इस टू वन का माना गया है। यानी कम से कम आपके पास इतनी तो चालू या तरल परिसंपत्तियाँ होनी चाहिए जितने आपके चालू दायित्व हैं, ताकि आप तुरंत उनको बेचें या उनको नकद में बदलें और अपने चालू दायित्वों का भुगतान करें।
भले ही आप स्टॉक को ना बेच पाए, लेकिन क्या बाकी ऐसी चीजें हैं जिन्हें तुरंत आप नकद में बदलकर अपने चालू दायित्वों का भुगतान कर सकते हैं? क्या आप इतने तीव्र हैं? इसका पता हमें इस अनुपात से चलता है। आइए एक उदाहरण से इसको समझते हैं। एक कंपनी के पास पचास हजार रुपए के चालू दायित्व व अस्सी हजार रुपए के चालू परिसंपत्तियाँ हैं। इसके अलावा स्टॉक, अग्रिम कर व पूर्व दत्त व्यय है। इसके अनुसार हमें यदि तरल अनुपात प्राप्त करना है तो चालू दायित्व तो ठीक है, ये नीचे आ जाएगा पचास हजार रुपए, लेकिन चालू परिसंपत्तियों में से स्टॉक माइनस करेंगे, पूर्व दत्त व्यय पहले से भुगतान किए गए व्यय माइनस करेंगे। इसके अलावा यदि अग्रिम कर की राशि है, वो भी एक ऐसा परिसंपत्ति है जिसको अब आप नकद के रूप में नहीं ले सकते, तो इन सबको माइनस करके घटा के अस्सी हजार में से ये तीस हजार घटाकर आपको प्राप्त होगी पचास हजार रुपए की तरल परिसंपत्तियों की राशि, जिसको अनुपात में रखकर आपको एक एक का अनुपात प्राप्त हो जाएगा, जो कि आपका तरल अनुपात होगा। तो बच्चों दोनों ही बहुत सरल अनुपात हैं, चालू व तरल, लेकिन ये उतने ही महत्वपूर्ण हैं परीक्षा की दृष्टि से। इसलिए आइए इन पर एक और अच्छा प्रश्न देखते हैं। एक्स लिमिटेड का चालू अनुपात आपको दिया गया है तीन दशमलव पांच और एक का, जबकि तरल अनुपात भी आपको दिया गया है। इस प्रश्न में आपको अनुपात ज्ञात नहीं करना, आपको अनुपात का उपयोग कर कर कुछ अन्य चीजों को प्राप्त करना होगा। यदि तरल संपत्तियों पर चालू परिसंपत्ति का अधिक्य चौबीस हजार है, यानी चालू संपत्तियाँ तरल परिसंपत्तियों से चौबीस हजार रुपए अधिक हैं, जो कि रहतियों को दर्शाता है। यह तो हमें पता ही है कि यदि हम चालू परिसंपत्तियों में से रहतियाँ व कुछ अन्य अग्रिम कर जैसी चीजों को घटा दें तो हमें तरल परिसंपत्ति मिलती है। अग्रिम कर या पूर्व दत्त व्यय साधारणतः बहुत छोटे होते हैं, वह कई बार वो नहीं भी होते, इसलिए रहतियों का महत्व सबसे ज्यादा होता है। इसलिए कई बार ऐसा कहा जाता है कि चालू परिसंपत्तियों और तरल परिसंपत्तियों में रहतियों यानी स्टॉक का ही अंतर होता है। तो यदि चालू परिसंपत्तियाँ तरल परिसंपत्तियों से चौबीस हजार रुपए ज्यादा है तो इसका अर्थ हुआ कि यह चौबीस हजार रुपए रहतियों की राशि है, स्टॉक की राशि है। इनका इस्तेमाल करके हमें चालू परिसंपत्तियाँ व चालू दायित्व की राशियाँ ज्ञात करनी है। सबसे पहले हम कुछ मुख्य चीजों को यहाँ पर लिख लेंगे। जो दोनों अनुपात हमें दिए गए उनको लिखा हमने, वो चालू दायित्व को हमने x माना। चालू दायित्व दोनों अनुपातों में एक तरह का एक समान चीज है, उसको हमने x मान लिया, जो हम दोनों जगहों पर उपयोग कर सकते हैं।
अब चालू परिसंपत्तियाँ तीन दशमलव पांच एक्स हो जाएँगी। कैसे हो जाएँगी? आपके जो चालू अनुपात है बच्चों, चालू अनुपात को हम सी आर करंट रेशो या चालू अनुपात भी कह सकते हैं। यदि आप चालू अनुपात का सूत्र लगाएँ, इसके सामने चालू परिसंपत्तियाँ यानी करंट एसेट को रखें, नीचे चालू दायित्व यानी करंट लायबिलिटी को रखें, इसमें आप चालू अनुपात का मान डालें जो कि तीन दशमलव पांच और एक है। सामने चालू परिसंपत्तियों को छोड़ दें, वह चालू दायित्वों को हमने x माना है। इन मानों को रखने के बाद यदि आप इनको गुणा करें तो x और तीन दशमलव पांच एक साथ वह सी ए यानी चालू परिसंपत्तियाँ एक से गुणा होकर यहाँ आ जाएगा और ये यहाँ आ जाएगा। तो आपके पास आ गया चालू परिसंपत्तियों का एक मान जिसे तीन दशमलव पांच एक्स हम कह सकते हैं। इस प्रकार गणना करके हमने चालू परिसंपत्तियों का एक मान प्राप्त किया तीन दशमलव पांच एक्स। इसी प्रकार तरलता अनुपात में रखकर हम तरल परिसंपत्तियों को प्राप्त कर लेंगे जो कि दो एक्स आएगा। अब हमें पता है कि रहतियाँ चालू संपत्तियों व तरल संपत्तियों का अंतर है, तो यदि हम इन दोनों में इनके ऊपर माने गए मान को डालें तो और सामने रहतियों की राशि को चौबीस हजार रुपये रख दें तो हमारे पास सरलता से इसको हल करके x की राशि सोलह हजार आ जाएगी। अब x क्या थी बच्चों? X हमने चालू दायित्व को माना, यानी चालू दायित्व आ गया सोलह हजार रुपए। चालू दायित्व x सोलह हजार, चालू परिसंपत्तियाँ यहाँ पर आ गए तीन दशमलव पांच एक्स, इसको गुणा करें छप्पन हजार। इसी प्रकार तरल परिसंपत्तियाँ यदि ज्ञात करनी होती तो दो गुना एक्स करते। तो बहुत सरलता पूर्वक हमने यहाँ पर चालू परिसंपत्तियों की राशि व चालू दायित्व की राशि को ज्ञात कर लिया। इसका सत्यापन भी हमने यहाँ पर आपको करके दिखाया कि यदि आपको चालू अनुपात निकालना होता तो चालू परिसंपत्तियाँ बटे में आप चालू दायित्वों को रखते तो आपके पास तीन दशमलव पांच और एक का वही अनुपात आता है। इसी प्रकार आप तरल अनुपात को भी चेक कर सकते हैं। अर्थात हमने अनुपात का इस्तेमाल करके संपत्तियों व दायित्व की राशि को ज्ञात किया। अब बच्चों हम एक और प्रश्न देखेंगे जो कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। ऐसे प्रश्नों में आपको अनुपात की मात्रा बताई जाती है, वह कुछ लेन देन दिए जाते हैं और आपसे यह पूछा जाता है कि उन लेन देनों का इस अनुपात पर क्या असर पड़ेगा। क्या इस लेन देन के बाद वह अनुपात और बढ़ जाएगा या वो और घट जाएगा या उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा।
हमारे पास जो प्रश्न है उसमें हमारा चालू अनुपात है दो एक का। तीन लेन देन हमारे पास है, हमें इन तीनों का इस अनुपात पर असर देखना है, प्रभाव देखना है। सबसे पहले यदि हम बात करें तो चालू दायित्व का भुगतान है। अब बच्चों, प्रश्न पर आगे बढ़ने से पहले आपको करना यह होता है कि जो अनुपात आपको दिया हुआ है इसको आप एक राशि मान लें। यदि हम मान लें कि हमारी चालू परिसंपत्ति पचास हजार है और चालू दायित्व पच्चीस हजार है, तो हमारा अनुपात तो दो और एक का ही रहेगा, टू इज टू वन का ही रहेगा, पचास हजार बटे पच्चीस हजार, टू इज टू वन. तो हमने इस अनुपात के अनुसार कुछ भी राशि मान लेनी है। आप एक लाख और पचास हजार भी मान सकते हैं। हमने पचास हजार की संपत्ति व पच्चीस हजार के दायित्व को माना ताकि हमारा अनुपात दो और एक का ही रहे। अब पहला जो मद हमें दिया हुआ है वो है चालू दायित्व का भुगतान। अब मान लीजिए आपने दस हजार रुपए के दायित्व का भुगतान किया। आप कुछ भी राशि मान लीजिए जो इसके अंदर हो। मान लीजिए आपने पच्चीस हजार में से दस हजार रुपए के दायित्व का भुगतान किया। ऐसा करने से आपके दायित्व पच्चीस की जगह पंद्रह हजार के बचेंगे, लेकिन साथ-साथ आपके पास नकद भी कम हो जाएगा क्योंकि आपने भुगतान किया है और नगद चालू परिसंपत्ति का भाग है। तो पचास हजार में से दस हजार घट के आपके पास चालीस हजार रुपए की संपत्तियां बचेंगी। अब आप पुनः रेशो निकालें, अनुपात निकालें, चालीस हजार और पंद्रह हजार को भाग देकर आपके पास नया रेशो प्राप्त होगा two point seven six is to one, दो दशमलव छह सात इज टू वन का, यानी कि आपका अनुपात पहले से बढ़ गया। पहले यह टू इज टू वन यानी दो एक का था, अब यह दो दशमलव छह सात एक का हो गया। तो चालू दायित्व के भुगतान से अनुपात बढ़ जाता है। इसी प्रकार माल का उधार क्रय, मान लेते हैं हमने दस हजार रुपए के माल का उधार क्रय किया। माल खरीदने से स्टॉक बढ़ेगा जो कि चालू परिसंपत्ति का भाग है, तो चालू परिसंपत्ति बढ़ेगी। तो पचास हजार की जगह अब हमारे पास चालू संपत्ति हो गई साठ हजार की, और हमने इसका क्रय उधार में किया है। उधार क्रय करने से दायित्व भी बढ़ेंगे, तो दायित्वों की संख्या या राशि हो गई पैंतीस हजार। फिर से इनको भाग दें, साठ हजार को पैंतीस हजार से भाग दें, आपके पास अनुपात आएगा one point seven is to one यानी एक दशमलव सात और एक का, जो कि पहले से कम है। पहले दो एक का था, अभी एक दशमलव सात इस टू एक का रेशो है, अनुपात है। तीसरे भाग में एक कंप्यूटर की बिक्री जिसका मूल्य चार हजार था, आपने तीन हजार में किया। चार हजार रुपए के कंप्यूटर को आपने तीन हजार में बेचा। अब बच्चों, कंप्यूटर एक चालू परिसंपत्ति नहीं है, यह एक गैर चालू संपत्ति है, स्थिर संपत्ति है। तो कंप्यूटर के जाने से संपत्तियों पर तो असर नहीं पड़ेगा, लेकिन उसको जब बेचा तो हमें तीन हजार की राशि प्राप्त हुई।
तीन हज़ार की राशि प्राप्त होने से हमारा नगद बढ़ेगा, जिससे चालू परिसंपत्ति बढ़ेगी। कंप्यूटर को बेचने के दो प्रभाव हैं, जैसा कि हम अपने डबल एंट्री सिस्टम में सीखते हैं। एक तरफ़ कंप्यूटर नाम का स्थिर संपत्ति गया, दूसरी तरफ़ नगद प्राप्त हुआ। कंप्यूटर के जाने से ना तो चालू संपत्तियों पर कोई असर पड़ेगा, ना दायित्वों पर, लेकिन नकद के आने से चालू संपत्तियाँ बढ़ जाएँगी। तो हमारे पास तीन हज़ार रुपए नगद आने से अब हमारे पास चालू संपत्ति तिरपन हज़ार रुपए की हो गई, जबकि दायित्व उतने ही है। इनको भाग देकर नया अनुपात प्राप्त हुआ दो दशमलव एक दो और एक का, जो कि पहले से अधिक है। तो इस प्रकार बच्चों, हम दिए गए लेन देन या मदों के सहायता से उनकी राशियों को अनुमानित करके, अनुपात के अनुसार संपत्तियों और दायित्वों को अनुमानित करके हम यह पता कर सकते हैं कि इस विशेष लेन देन का अनुपात पर क्या असर पड़ेगा, क्या अनुपात पहले से ज़्यादा हो जाएगा या कम हो जाएगा या कई बार कोई भी असर नहीं पड़ेगा। तो यह थे हमारे दो सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण अनुपातों में से तरल अनुपात और चालू अनुपात। यह दोनों अनुपात कंपनी की द्रवता को दर्शाते हैं। आज के इस भाग में हमने अनुपातों के महत्व को देखा, वह पहले प्रकार के अनुपात यानी द्रवता अनुपात के बारे में और उसके अंदर के दो अनुपातों के बारे में अच्छे से समझा। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह सब कुछ समझ आया होगा। इसके अगले भाग में हम दूसरे प्रकार के अनुपात जो कि ऋण शोधन क्षमता अनुपात हैं, उनके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। आज के इस भाग में इतना ही। धन्यवाद।